रक्षार राजमंत्री संजे सेठ हमारे साथ है इनसे सिधे बातचीत करते हैं सर हेमन सोरेन के एफिडेबिट में 2019 में लिखा हुआ है फर्निस किया हुआ है इन्फोर्मेशन कि 42 साल के हैं वो और 2024 में वो हो जाते हैं 49 साल के अब जेमेम का साफ तोर से कहना है कि इसको तो वे सब्सक्राइब के हैं 2019 की बात तो 2019 में उठानी चाहिए थी है देखो यह हमेशा जूट और अब 2019 में नॉमिनेशन हम किस ने घचोट किस ने किया किया कि देखों हमें ने कि हैमन सोरेन आप पहले जूट बोले ते या अभी जूट बोल रहो आपने पहले फ्रॉड किया या ये तो question mark है ना, nomination form हमने नहीं भरा, BJP नहीं भरा ना, तो आपने तो fraud किया ना, आप कैसे जादूगर हो, कि 2019 में 42 साल और 2024 में 49 साल, ये तो जादूगिरी है, आप ये जादूगिरी, क्योंकि आप Congress Party खुद एक जादूगर है, उनके प्रमुक तो खुद जादूगर है, क्य जालू से सोना बनाते हो, जलेबी की फैक्टरी खुलते हो, तो कुछ न कुछ असर होगा ही ना, अब तो चुनायोग का concern है, चुनायोग इस पर देखे, कि भाई, कब इन्होंना fraud किया, एक्चुली है तो fraud, अब चुनायोग को नरने लेना है, क्योंकि ये तो जूट और फ है, उसको आयोग मान रही है, रिटर्निंग अपसर मान रहा है, इसके बाद अगर कोई समस्या है, तो election petition फाइल करना पड़ता है, और उसमें वक्च लगए, हम कहां कह रहे हैं, ये तो फाइल करेंगे, आप तो चुनायोग को नरने लेना है, हम तो इंगित कर रहे है, इन् कोई human error नहीं है, this is fraud, और अब ये कहेंगे, कि हमेशा जब चुनायोग पे उंगली उठाते हैं, अब उंगली उठाते हैं, अब उंगली उठाते हैं, अब उंगली इनके उपर उठाते हैं, जवाब दो, जवाब तो देना होगा ना, चीए साफ तोर से कहा रहे हैं, कि मिसमैच है, 2019 और 2024 के, अब आयोग को कॉल लेना है, ये बीजेपी का साफ तोर से कहना है, केंद्रिये, रक्षा राजमंत्री का ये साफ तोर से कहना है, कैमरमन राकिस्तियोर के साथ, सतीजीत कुमार राची, आज तक